आज हम एक इस तरह की शोल्डर बैग बनाएँगे। ऐसे फ्रंट साइड में एक साइड में दो पॉकेट्स हैं, एक zip का पॉकेट और एक सिंपल पॉकेट, और एक साइड में ये zip का पॉकेट है। ये अंदर की साइड में इसके लिए हम पहले छः इंच बाय सात इंच के दो फैब्रिक के पीस लेंगे और दो लाइनिंग के पीस लेंगे। सिक्स इंच इसकी हाइट है और सेवन इंच इसकी विड्थ है। सेवन इंच के दो जीपर, उसमें से हम एक पीस लेंगे। zip की सीधी साइड हम नीचे की तरफ रखेंगे और इसके ऊपर हम एक लाइनिंग का पीस यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। सिलाई होने के बाद ये अस्तर हम नीचे की साइड में करेंगे और टॉप स्टिच करेंगे। यहाँ से हमें रनर डालना है और तीनों साइड से हम सिलाई करेंगे, फैब्रिक और लाइनिंग जोड़ेंगे और दूसरा पीस हम इसी तरह से बनाएंगे। इसके अंदर भी हमें रनर डालना है और इसके साथ हम seven inch by seven inch का एक लाइनिंग का पीस लेंगे और उसमें से एक पीस के बैक साइड में हम रखेंगे और सिलाई करेंगे। चारों साइड से हमें सिलाई करना है। इसके ऊपर हमने पूरा लाइनिंग का पीस जॉइन किया है और एक के पीछे हम हमने अस्तर नहीं जोड़ा है। इसके बाद 15 इंचेस बाय 9 इंचेस के दो पीस लेंगे। ये इसके पीछे हमने 2.5 mm की रबर शीट अटैच की है इस तरह की, और ये यूली फैब्रिक है और ऐसे हमें दो पीस लेना है। इसमें से हम पहले एक पीस लेंगे और साइड से हम फोर इंच मार्क करेंगे। दोनों साइड से हमें फोर इंच मार्क करना है। और एक लाइन खींचेंगे।
ये जो दो पीस हमने बनाए थे, इसके ऊपर की साइड में हम पाइपिंग जोड़ेंगे और यहाँ पर हमें सिलाई करना है, ऐसे ही इसके ऊपर जोड़ेंगे। ये दो में से हम एक पार्ट लेंगे। ये जो जिसके पीछे हमने अस्तर जॉइन किया है, ये पार्ट हम यहाँ पर जोड़ेंगे। ऐसे हमें जोड़ना है और तीन साइड से हम सिलाई करेंगे। और इसके ऊपर से हमें दो सिलाई करना है, जिसके पीछे हमने पूरा अस्तर जोड़ा था। यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। ये हमने तीन साइड से सिलाई करके जॉइन किया है। तो यहाँ पर हमारे दो पॉकेट्स बने हैं, यहाँ पर एक पॉकेट और ये एक सिंपल पॉकेट। और ये जो दूसरा पीस हमने बनाया था उसको हम ऐसे चार साइड में, चारों साइड में सिलाई करके जॉइन करेंगे। यहाँ से यहाँ तक हमने सिलाई करके जोड़ा है। तो इसके ऊपर एक ही पॉकेट बनेगा जो ज़ीप का होगा। थर्टी सेवन इंचेस के हम दो बेल्ट लेंगे। पहले हमें बेल्ट इसे लॉक करना है कैंडल लगा के, और यहाँ पर हम जोड़ेंगे। ये जो फोर इंच का मार्क किया था उसके बीच में हमें ये बेल्ट जोड़ना है और यहाँ तक हम जोड़ेंगे। ऐसे हम दोनों साइड से जोड़ेंगे। ये दोनों बेल्ट हमने जॉइन किए हैं इस तरह से। इसके बाद 15 इंच बाय फोर इंच के ये दो पीस लिए हैं। ये प्लेन फैब्रिक लिया है, रेनकोट डब्ल्यू आर पी यू ये फैब्रिक है। ऐसे हमें एक साइड में, ऊपर की साइड में ऐसे हाफ इंच या पाव इंच हम फोल्ड करेंगे और ये रबर शीट हम ऐसे रखेंगे। और ऐसे हमें तीन साइड से सिलाई करना है। ऐसे फोल्ड करके हम सिलाई करेंगे। ऐसे हमने ये दोनों पार्ट्स बनाए हैं और ये हम यहाँ पर जोड़ेंगे। ये जो हमने फोल्ड किया था वो हमें ऐसे यहाँ पर रखना है और इसके ऊपर हम सिलाई करेंगे। ये हमने सिलाई की। इसके बाद इसके नीचे हम और एक सिलाई करेंगे। ये हमने दो बार सिलाई की है। ऐसे ही हमें ये दूसरा पार्ट बनाना है। ये दोनों पार्ट्स रेडी किए हैं। ऐसे ये दोनों पार्ट्स बनाए हैं। इसमें से हम एक लेंगे और ये 15 इंच की साइड है तो उसमें हम यहाँ पर दो इंच मार्क करेंगे और यहाँ पर भी हमें दो इंच मार्क करना है। दो इंच मार्क किया है यहाँ पर और यहाँ पर। और यहाँ पर हम हाफ़ इंच मार्क करेंगे। वैसे यहाँ पर भी हमें हाफ़ इंच मार्क करना है और यहाँ से यहाँ तक हम जोड़ेंगे। वैसे ही हमें दूसरी साइड में जोड़ना है। दोनों के ऊपर हमें इसी तरह से मार्क करना है और ये मार्किंग के ऊपर हम कट करेंगे। ऐसे दोनों पार्ट्स कटिंग किए हैं। कटिंग होने के बाद हम नीचे की साइड में सेंटर मार्क करेंगे। दोनों के ऊपर हमें सेंटर मार्क करना है। इसके बाद हम 12 इंचेस बाय 15 इंचेस के दो लाइनिंग के पीसेस हम लेंगे और इसी तरह से हमें इसके ऊपर शेप देना है। ये हमने दोनों के ऊपर शेप दिया। दोनों साइड में दो दो इंच मार्क करके शेप दिया है और सेंटर मार्क किया है। दो inch by one point five inch के ये चार पीसेस लिए हैं। ये दो इंच की साइड है। ये हम यहाँ पर जोड़ेंगे और बैक साइड में दूसरा पीस ये सीधी साइड है और ये सीधी साइड है। सिलाई करेंगे। सिलाई होने के बाद दोनों ऊपर की तरफ़ करेंगे और यहाँ पर टॉप स्टिच के साथ साथ चारों साइड हमें जोड़ना है और ये दूसरा पीस यहाँ पर जोड़ेंगे। ये जिप ट्वेल्व इंचेस की है और इसके अंदर ये लॉक होने से पहले हमें रनर डालना है।
और बाद में ये दोनों साइड जॉइन करना है। ये फ्रंट साइड है और ये बैक साइड है। तो ये दोनों रनर की साइड हम एक जैसी रखेंगे और इसके पीछे हम ये अस्तर का पीस सिलाई करेंगे। सिलाई होने के बाद हम अस्तर ऊपर की तरफ करेंगे और ये सिलाई हमें ऐसे नीचे की तरफ करना है और ये जिप ऊपर की तरफ रखेंगे और इसके ऊपर हम टॉप स्टिच करेंगे। ऐसे हमने टॉप स्टिच किया। अस्तर ऊपर की साइड में रखकर हमें ये टॉप स्टिच करना है। तो जैसे हमने ये पार्ट बनाया वैसे ही हम, हमें ये दूसरा पार्ट बनाना है। ये दोनों पार्ट्स हमने रेडी किए हैं। इसके बाद seven inches by four inches का ये पीस लेंगे, जिसके पीछे हमने रबर शीट अटैच की है और एक लाइनिंग का पीस। इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, तभी एक कमेंट आई थी कि बेस कैसे बनाना है, बेस का मेजरमेंट कैसे लेते हैं। ये ग्यारह इंच है, तो ये बेस हमने seven inches by four inches का लिया है, तो ये ग्यारह इंचेस हो गया। अगर मैं यहाँ पर सेवन इंचेस के बदले में हम आठ इंचेस लेंगे तो ये साइड थ्री इंचेस का लेना है। ऐसे हम बेस बनाएंगे। ये इसके ऊपर भी हमें ऐसे फोल्ड करके सेंटर मार्क करना है। ये सेवन इंच की साइड है। ये हम यहाँ पर जोड़ेंगे। दोनों फैब्रिक हम एक साथ में रखेंगे और दोनों लाइनिंग हम एक साथ में रखेंगे और ये बेस हम यहाँ पर जोड़ेंगे। दोनों मार्क हम एक के ऊपर एक रखेंगे, यहाँ पर और यहाँ पर हमें ऐसे सिलाई करके जॉइन करना है। ऐसे हमने ये फैब्रिक और लाइनिंग के ऊपर ये बेस जॉइन किया है। बेस जॉइंट होने के बाद हम यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। इतनी स्पेस हम छोड़ेंगे, इतनी स्पेस हम छोड़ेंगे।
और यहाँ पर भी हम यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। ऐसे हमने जॉइन किया। ये जीप की साइड हम अस्तर की साइड में रखेंगे, ये ऊपर नहीं रखना है, लाइनिंग की साइड में हमें रखना है जब हम जॉइन करते हैं। ऐसे हमने जॉइन किया और इतनी स्पेस हमने छोड़ी है। इसके बाद ये कॉर्नर्स हम जोड़ेंगे, ऐसे हम जोड़ेंगे। अस्तर के भी हमें कॉर्नर्स जोड़ना है। ये हमने चारों कॉर्नर्स जॉइन किए। जो हमने स्पेस छोड़ी थी वहाँ से हम बैग बाहर निकालेंगे। ये ज़िप हम ओपन करेंगे और बैग बाहर निकालेंगे। बैग बाहर निकालने के बाद हम अच्छे से कॉर्नर्स निकालेंगे। ये बेस आप देख सकते हैं और ये भी दोनों एक साथ में होना चाहिए। यहाँ पर भी हम अच्छे से ये कॉर्नर निकालेंगे। दोनों कॉर्नर्स हमें निकालना है और ये स्पेस हम टॉप स्टिच करके लॉक करेंगे। ये हमने लॉक किया। इसके बाद ये अस्तर हम अंदर की तरफ करेंगे।